Hello everyone, welcome to IAS Simplified and uh, BPSC 68th prelims is over now. ठीक है, लेकिन एक चीज़ समझना है हमें कि 68 प्रीलिम्स हुआ, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंसेस था इस बार के प्रीलिम्स के पेपर में। बहुत लोगों को ये काफ़ी इफेक्टिव लगा होगा ये चेंज, बट कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको ये पेपर थोड़ा सा वियर्ड लगा होगा, ठीक है। और दोनों ही अपने जगह पे सही हैं, ठीक है ना। कुछ लोग पर्टिकुलरली कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस, पर्टिकुलरली कुछ लोग एनसीईआरटी और साथ साथ में ही कुछ लोग यूपीएससी लेवल की तैयारी करते हैं, उनके लिए वो पेपर ईजी था, ठीक है ना। बट हाँ, जैसे bpsc अपने सिक्वेंस में बढ़ रही थी आगे ना, उस तरीके से अगर पास्ट ईयर को देखा जाए तो आप कह सकते हो, कंक्लूड कर सकते हो कि हाँ, paper was a bit abnormal and unstable, ठीक है ना। अब रही बात आगे आगे करना क्या है, क्योंकि करना तो है हमें, है ना। तो देखिए, if you if you have not performed well in BPSC 68th prelims then this video is for you. अगर आपने प्रीलिम्स को अच्छे से टैकल किया है and you are in the range, then तो भी ये वीडियो आपके लिए है। आप एक बार देखो, आपको समझ में आएगा आगे क्या करना चाहिए हमें, ठीक है। चलिए देखिए, दो तरीके की अभी सिचुएशन होगी आराम से। एक होंगे जिन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, ठीक है, और एक होंगे जो अपने परफॉर्मेंस से सेटिस्फाइड नहीं होंगे, ना ही वो अपने परफॉर्मेंस सेटिस्फाइड होंगे, ना ही वो अपने प्रिपरेशन सेटिस्फाइड होंगे, ठीक है ना। और एक और थर्ड होते हैं, वो होते हैं कि जिन जो प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे अभी, उनकी बात अभी हम नहीं कर रहे हैं। आप इसके साथ चल सकते हो, इसी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी के साथ, तो आपको जो न्यू कमर्स हैं या फिर न्यू अभी हैं उनके लिए भी ये बहुत आसान रहेगा, ठीक है ना। अब एक बात आपको समझना है, अब bpsc थोड़ा एक्टिव मोड में है, तो पेपर के जस्ट बाद मैक्सिमम थ्री मंथ्स के बाद वो कंडक्ट करवा देते हैं मेंस। तो अगर आप चाहोगे कि प्रीलिम्स की पेपर की मैं प्रिपरेशन करता हूं till prelims and then after result we will prepare for mains, तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। आपको ये चीज़ समझना है कि अगर आप चाहते हो कि प्रीलिम्स की प्रिपरेशन प्रीलिम्स तक, फिर प्रीलिम्स से लेके मेंस तक उसकी प्रिपरेशन कर लेंगे मेंस की, तो आप इस चीज़ को पॉज करो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल होगा, कुछ माइटी होंगे, कुछ मल्टीपल बहुत ज़्यादा रिपीटर्स होंगे, चार पांच बार से bpsc दे रहे होंगे। मैंने तो देखा है इवन ग्रुप्स में, ग्रुप में बहुत सारा ऐसा ऐसा फैक्टर्स हैं जो लोग बहुत मल्टीपल एग्जाम दे रहे हैं, सात आठ बार से दे ही रहे हैं, ठीक है ना। तो उनको भी केयर केयरफुल रहने की ज़रूरत है, क्योंकि इतनी बार अगर आप दे रहे हो मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिस कर रहे हो आप, ठीक है। चलिए, तो आपको ये बात सबसे पहले समझना है कि bpsc Prelims तक प्रीलिम्स नहीं करना है, bpsc Prelims तक इंटीग्रेटेड मेंस की तैयारी भी साथ में करनी है। उसके बाद प्रीलिम्स होने के बाद मेंस पे लगना है, ठीक है ना। अच्छा, प्रीलिम्स का जो टिपिकल ट्रेडिशनल वे था उसको अब थोड़ा सा गिव अप करना है, ठीक है ना। मैं भी बोल रहा हूँ ल्यूसेंट रखना है पास में, घटनाचक्र रखना है पास में। घटनाचक्र की बुक्स जो है ना, आप देखोगे अगर ओवरऑल राउंड अप करके तो साइंस के क्वेश्चंस या फिर किसी भी सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आपको कहीं ना कहीं दिखने को मिल जाएंगे, कहीं ना कहीं उसकी इसेंस आपको मिल जाएगी जो आपको हेल्प करेगी ही एग्जाम में। ये कोई नहीं कह सकता कि one liner exam, one liner papers तब आपको हेल्प नहीं करेगा, तब स्टैब कर देगा जब आप सिर्फ और सिर्फ रटने पे रहते हो, जब आप सिर्फ और सिर्फ वन लाइनर फैक्ट्स को रट के आगे बढ़ना चाहते हो, ठीक है ना। चलिए अब देखिए, अगर आपकी सिचुएशन कुछ भी है, देखिए मैं कट ऑफ क्यों नहीं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, इवन मैं क्वेश्चन की सॉल्यूशन भी नहीं दे रहा हूँ, उसकी उसकी वजह सिर्फ एक है। BPSC six to seven question को ना वो कुछ भी कर लो आप, वो अपने अकॉर्डिंग ही मानेगी, ठीक है ना, वो खुद की तरह ही मानेगी सॉल्यूशन। आप किसी भी बुक से, एनसीईआरटी या फिर किसी भी स्टैंडर्ड बुक से आप उनको प्रूफ दे दो, वो नहीं मानते हैं। तो एब्सर्ड हो जाएगा हमारा कट ऑफ प्रेडिक्शन भी और एब्सर्ड हो जाएगा हमारा सॉल्यूशन देना भी, ठीक है ना। अच्छा, एक चीज़ मैं और आपको बता देता हूँ, यूट्यूब में खासकर मैंने देखा ना कि BPSC की जो प्रिपरेशन चल रही है ना, उसमें यूट्यूबर्स बहुत ज़्यादा भरे पड़े हैं, ठीक है ना। और उसमें भी कुछ ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो आपको बहुत ज़्यादा वो करेंगे, डाइवर्ट करेंगे आपकी प्रिपरेशन से। हर दो मिनट पे, हर दो मिनट पे, हर दो मिनट पे एक नई वीडियो डालेंगे, ठीक है ना। चिंतित चिंता दिखाएंगे आपके लिए, बट लेकिन आप जानिए डीप डाउन इस चीज़ को कि वो आपके टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। मैंने मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए, ठीक है, प्रोफेशन है उनका, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखना है, this is not your profession, ठीक है ना। वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो आपके टाइम को बचाएं। इस बात से आपको बहुत केयरफुल रहना है, ठीक है ना। मैं देखता हूँ जिनके पास कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, कोई क्रेडेंशियल नहीं है, वो दिन भर वीडियो बनाते हैं, लोग उसको देखते हैं। हम में और आप में से मैं भी हो सकता था, आप भी हो सकते हो, कोई भी विक्टिम हो सकता है इन चीज़ का। तो आपको बहुत केयरफुल रहना है इन चीज़ों में, ठीक है ना। आप अपने टाइम के साथ बहुत ही केयरफुल रहना है आपको, ठीक है। चलिए अब अब मैं बताता हूँ आपको कि प्रीलिम्स होने के बाद पेपर खराब हुआ, अच्छा हुआ, एवरेज हुआ, मेंस होगा, छोड़ दीजिए। अब आपको मेंस की प्रिपरेशन पर लगना है, ठीक है ना। मेंस की प्रिपरेशन पर लगना है तो लगना है, आप चाहे किसी भी स्टेज में हो, ठीक है ना, और अच्छे से करना है। देखते हैं कैसे। तो प्रिपरेशन हमारा, अगर आप बिगिनर भी हो तो हमारा प्रिपरेशन चलेगा इंटीग्रेटेड फॉर्म में, मतलब इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन होगा, प्रीलिम्स प्लस मेंस की एक साथ करनी है। कोई प्रीलिम्स का अलग से हमें कुछ मगअप नहीं करना है, कुछ कोई मेंस का अलग से नोट्स नहीं तैयार करना। हमारा इंटीग्रेटेड प्रीलिम्स और मेंस का प्रिपरेशन होना चाहिए। अगर आप BPSC दे रहे हो तो भी ठीक है, इंडिया के किसी स्टेट पीसीएस को दे रहे हो, आप यूके पीसीएस के स्टूडेंट हो या फिर यूपी के स्टूडेंट हो, यूपी पीसीएस दे रहे हो या फिर एमपी पीसीएस दे रहे हो या फिर आप कहीं भी किसी भी स्टेट की एग्जाम दे रहे हो और यूपीएससी दे रहे हो, आपके पास इंटीग्रेटेड वैल्यू होनी चाहिए सिलेबस की, इंटीग्रेटेड अप्रोच होना चाहिए आपके पास सिलेबस का। अब वैसी बात नहीं है जैसे पिछले पहले ल्यूसेंट रट के चले गए, घटनाचक्र अच्छे से लगा के चले गए, कंसेप्चुअली क्लियर्ड भी है, पीटी क्लियर हुआ, फिर तीन चार पाँच महीने मिल गए, हम आराम से मेंस करके निकल गए। ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपके ऊपर जो है अब सारे, अच्छा एक बात और समझिए, अब सारे के सारे लोग जीरो लेवल पे आ गए हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे का जो इंट्रोडक्शन हुआ है ना, इसकी वजह से। तो अब कुछ मेजॉरिटी होंगे जो यूपीएससी लेवल की तैयारी कर रहे होंगे, but max max to max जो ऑलरेडी bpsc में लगे पड़े हैं ना, उनकी कंडीशन वैसी ही होगी जैसे आप हैं। तो इस चीज़ को भूल जाइए आप कि आपकी कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है, ठीक है ना। सारे लोग एक प्लेटफॉर्म पे हैं, कुछ अच्छा कर लेते हैं क्योंकि वो चीज़ों को यूज़ करना समझते हैं, ठीक है ना। चलिए आप देखिए, प्रीलिम्स प्लस मेंस हमारा दोनों फॉर्मेट में टारगेट होगा, ठीक है। प्रीलिम्स कहने का मतलब कोई फैक्ट्स आता है, कोई डेटाज आते हैं, कोई कोई एक बग आता है जो आपको याद करना है, ठीक है ना। इस बार का ही bpsc Prelims का पेपर देखिए, हिस्ट्री में मुझे क्वेश्चंस देख के लगा ना, मैंने स्पेक्ट्रम को तीन बार पढ़ा है, ठीक है, और मुझे ये फील हुआ ना कि अगर कोई भी बच्चा स्पेक्ट्रम को एक बार गुजर के चला जाता ना ढंग से, वो सारे क्वेश्चंस को कर लेता। मैं ये मानता हूँ उसको ये पता हो जाता ना कि option D and option E बहुत सारे क्वेश्चंस में इसका कोई यूज़ ही नहीं था। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, खासकर हिस्ट्री सेगमेंट में बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब चलते हैं साइंस सेगमेंट पे। देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन को वो लैंग्वेज में लेंदी करने की कोशिश किए थे, मैं इस बात को मानता हूँ, ठीक है ना। अगर आप वन लाइनर्स पे रहते हो तो आपको दिक्कत होगा थोड़ा सा, लेकिन अगर आप बेसिक्स क्लियर करते हो ना, ठीक है, बेसिक्स क्लियर रखते हो तो आपके लिए आसान था। मैं अभी भी ये बोल रहा हूँ कि घटना चक्र से पिछली इस बार की जो साइंस पूछा गया वो बन सकता था। कुछ क्वेश्चंस को छोड़ के, चार पांच क्वेश्चंस को छोड़ के आप आराम से घटना चक्र से उसको टैकल कर सकते थे अगर आप कंसेप्चुअली पढ़ते तो। जैसे रोलिंग फ्रिक्शन वाला, ठीक है ना, जैसे देख लीजिए बॉल बेयरिंग्स होते हैं, ठीक है, बॉल्स होते हैं, उसको यूज़ करते हैं रोलिंग फ्रिक्शंस के लिए, ठीक है ना। अब इससे क्या होगा, रोल करेगा, फ्रिक्शन की वैल्यू कम हो जाती है, क्योंकि देखिए फ्रिक्शन एक सरफेस कॉन्टैक्ट फिनोमिना है, जितना ज़्यादा ज़मीन से टच होगा उतना ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स चने प्रोड्यूस होगा, ठीक है ना। तो रोलिंग फ्रिक्शन को हम लोग यूज़ करते हैं। फिर जैसे आप बॉल बियरिंग्स देखते होंगे साइकिल में, ठीक है, साइकिल है ये, तो इसमें बियरिंग्स लगे होते हैं, ठीक है ना। तो यही तो है रोल, रोलिंग फ्रिक्शन का काम कर रहा है, ठीक है ना। तो चीज़ें अगर आप बेसिक से समझ के पढ़ोगे ना तो आपको बहुत आसान लगेगा, बहुत ज़्यादा। देखिए जैसे क्यूलेक्स मॉस्क्यूटो वाला क्वेश्चन था, ठीक है, तो आ, मुझे वो क्वेश्चन उसके बारे में आइडिया नहीं था, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि वो अपने डायफ्राम, मैं एग्जैक्ट अभी मुझे याद भी नहीं है क्वेश्चन, से कुछ एंगल से सिट करेगा, 90 से सिट करेगा या 180 से सिट करेगा, ये पोजीशंस दे रखा था। थोड़ा सा आप स्मार्ट स्मार्टली सोचते उसको तो आप इतना लगा सकते थे कि वो कुछ एंगल से सिट करेगा, ठीक है ना, समझ सकते हो आप, ठीक है ना, जो एनाफिलोजन एंड क्यूलेक्स मॉस्किटो का दिया था, समझ रहे हो। तो बेसिक्स अप्रोच आपके पास होना चाहिए थोड़ा सा, अगर आपके पास हो रहा है तो आप कर सकते हो। जैसे एक क्वेश्चन पीवी सेल का दे रखा था एंड फोटो डायोड का दे रखा था, ठीक है ना।
फोटो डायोड क्या है? डायोड क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ही तो है। तो चीज़ें तो सामने क्लियर थी, लेकिन वही है, थोड़ा सा बस रटना नहीं है, उसको करना है, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग मेंस की बात कर लेते हैं। प्रीलिम्स में तो हो गया, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपके पास होना चाहिए और कुछ एमसीक्यू प्रैक्टिस बीच बीच में करते रहना है। कहाँ से करना है, क्या करना है, सोर्सेस आपको पता है, घटना चक्र से करना है, और भी कुछ एडिशनल सोर्सेस बता दूंगा या फिर मैं करवा दूंगा, ठीक है। चलिए अब मेंस की बात करते हैं। तो मेंस में सबसे बेसिक होना चाहिए राइटिंग स्ट्रक्चर, आपके पास राइटिंग प्रैक्टिस होना चाहिए और उसके साथ साथ कुछ वैलिड इन्फॉर्मेशन होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपके पास राइटिंग स्ट्रक्चर है तो आप कुछ भी लिख के आ रहे हो, ठीक है ना, कुछ भी नहीं चलने वाला है, ठीक है। तो कुछ वैलिड पॉइंट्स होने चाहिए जो आपको सेपरेट करेगा कुछ लोगों से और वही आपको आगे ईजी करेगा प्रिपरेशन को, ठीक है ना। अब देखिए इंटीग्रेट इंटीग्रेटेड जो प्रिपरेशन चलेगा ना हमारा, उसके सोर्सेज मैं बता देता हूँ आपको। अगर आपके पास नहीं है तो प्लीज़ आप बाई कर लो इन चीज़ों को। सॉफ्ट कॉपी से पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, हार्ड कॉपी एक अपने पास ज़रूर टेबल पर रखो, ज़्यादा नहीं करना है, एक बार आपको बस थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करना है खुद पे, काफ़ी आसान हो जाएगा आपकी प्रिपरेशन, ठीक है ना। स्पेक्ट्रम कहाँ पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो सब मैं बता दूंगा, ठीक है ना। स्पेक्ट्रम में जैसे मान लीजिए स्टार्ट कर रहे हो ना, जैसे मान लो आप स्पेक्ट्रम स्टार्ट करोगे तो आपको शुरू में ना सोर्सेस का एक चैप्टर है कि मतलब कहाँ से किस सोर्स से, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से, हार्वर्ड हिस्टोरियन स्कूल से, फिर एमआईटी स्कूल से, फिर ऑक्सफोर्ड के स्कूल से क्या क्या उठाया गया है। तो हमें वो नहीं पढ़ना है, हमें समझ आना चाहिए क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। हमारा पास टाइम बचेगा तो हम कुछ देख लेंगे इन चीज़ों को, ठीक है। लेकिन हमें प्रॉपर क्या पढ़ना है, जैसे 1905 से लेके 1947, ठीक है ना, आफ्टर इंडिपेंडेंस भी रोकना है अभी, ठीक है ना। या फिर आप एक चीज़ ले सकते हो 1498 से एडवेंट ऑफ यूरोपियन से देख सकते हो, ठीक है। तो चीज़ें मैं बता दूंगा आपको कहाँ कहाँ से कैसे कैसे करना है। आप बस बुक्स ले लो, बुक्स लेने के बाद बस एक मैसेज कर दो, मैंने मेल आईडी दे रखी है I S P C simplified at the rate Gmail dot com. Start करेंगे जिस तरीके, देखिए BPSC की जो शेड्यूल चली थी ना बाईस तेईस दिन वाली, वो कितनी इफेक्टिव रही वो मैं ही जानता हूँ, और आपको पता ही होगा अगर आप एग्जाम दिए होगे तमीज़ से थोड़ा सा पढ़ के तो आपको पता चल गया होगा कि कितना इफेक्टिव हुआ है वो, ठीक है ना। इतने कम समय में हम लोगों ने इतनी अच्छी प्रिपरेशन कर ली, तो आप सोचो अगर तीन महीने देते हैं कितना अच्छा प्रिपरेशन हो जाएगा हमारा, है ना। तो एकदम तीन महीने आराम से करेंगे, कोई धरफड़ी नहीं है। हाँ अगर आपके मेन्स है तो इंटीग्रेटेड मेन्स कीजिए, हमेशा याद रखिएगा मेंस प्लस पीटी, पीटी पे ड्वेल नहीं करना है, ठीक है ना। और मेंस लेवल की तैयारी करना है और अच्छे से करना है, तीन महीने बाद आप फर्क खुद देख लोगे, ठीक है। तो स्पेक्ट्रम जो राजीव अहीर सर की आती है, ठीक है ना, ये तो आपको पता होगा। अच्छा पॉलिटी सबको पता है क्या पढ़ना होता है, एम लक्ष्मीकांत की बुक पर आती है एक, ठीक है ना। वो इतनी ईजी लैंग्वेज में लिख रखी है ना कि आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा कि अगर आपकी कोई भी बैकग्राउंड है, ठीक है, आप अगर मीडियम आपकी हिंदी है तो भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो आपको कोई ऐसा फ़र्क नहीं बुझाएगा, जैसे लगेगा नहीं कि अरे यार ये तो क्या हो रहा है, बर्डन हो रहा है, क्योंकि आपकी तो आदत है, आप तो कहते हो ल्यूसेंट से पढ़ के चले जाओ। ये एक हैबिट को चेंज करने में थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा, टाइम लगेगा, लेकिन आप कर लोगे तो बहुत ही बहुत ही अच्छा रहेगा। और देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, इस बात का तो आपको हमेशा ख्याल रहना चाहिए कि सिर्फ और सिर्फ आप BPSC के लिए ही नहीं देना है आपको, आपको एग्जाम के आसपास के स्टेट्स के पेपर भी देने हैं, साथ में यूपीएससी भी ट्राई करना है, ठीक है ना।
चलिए <clears throat> इकोनॉमिक्स की बात कर लेते हैं। इकोनॉमिक्स क्यों करना है? क्योंकि हमें डे टू डे लाइफ के मार्केट वैल्यू को समझना है, हमें डे टू डे लाइफ के share market, day to day value के इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन, स्टैगफ्लेशन को समझना है, कैसे हमारी बैंक काम करती है, रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, ये सारी चीज़ों को जानना है। तो देखो, जब पेपर पढ़ते हैं ना तो इनकम्प्लीट सा फील होगा आपको। अगर आप पेपर पढ़ना चाहो तो, एक एडमिनिस्ट्रेटिव पोर्शन आप कलेक्ट करना चाह रहे हो तो आपको एक इनकम्प्लीटनेस फील होगा, वो आपको फुलफिल करेगा इकोनॉमिक्स का पोर्शन। ये मेजॉरिटी आपको मृणाल सर के हैंडआउट से हो जाएगा, ठीक है ना। आप मेरे ग्रुप IAS PCS simplified से जुड़ो, वहाँ पे मैं इसकी पीडीएफ डाल दूंगा। कहीं ना कहीं टेलीग्राम पे, वैसे मुझे बोलना नहीं चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं टेलीग्राम पे इनकी कंप्लीट आपको वीडियोस भी मिल जाएगी, कहीं ना कहीं से अपडेटेड हो ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बेसिक्स वही रहने वाला है। और एक चीज़ याद रखिएगा, 1200 पेजेस की ये हैंडआउट है, ज़रूरी नहीं है 1200 पेज पढ़ने का, हमें हार्डली 500 से 600 को एक बार गुजरना है, उसके बाद 100 से 200 पेजेस को बार बार गुजरना है, ठीक है ना। वो मैं बता दूंगा आपको करना क्या है, ठीक है ना। पीसीबी कहने का मतलब उनका एक बैच चलता है पोस्ट कोरोना बैच करके, ठीक है ना। तो अभी जो रिसेंट वाला चल रहा होगा वो पीडीएफ मैं दे दूंगा और वीडियोस कोई भी मिल जाए, और नहीं मिले तो यूट्यूब पे उनकी ऑलरेडी डाल रखे हैं वो, ठीक है ना। अब चलिए बात करते हैं जियोग्राफी की। जियोग्राफी आपको एनसीईआरटी से करना है, क्लास एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की, ये तो मस्ट है, ये तो आपको लेना ही लेना है, ठीक है ना, ये मस्ट है, ठीक है ना। इसको ले लीजिए, चार बुक के पैटर्न में आएगी, फिर हम लोग इसको तोड़ तोड़ के कर लेंगे टॉपिक वाइज टॉपिक करके। आपको अगर लगता है कि हमें फिर से शेड्यूल स्टार्ट करना होगा तो शेड्यूल स्टार्ट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। शेड्यूल वाइज पोर्शंस को, बहुत सारे पोर्शंस को मैं करा भी दूंगा, ऐसे चलते रहेगा, ठीक है ना। अच्छा, और ऑलरेडी जो घटना चक्र की सीरीज चल रही है वो कंटिन्यू रहेगी। क्यों कंटिन्यू रहेगी? क्योंकि घटना चक्र एक अच्छा सा पोर्शन है, अगर आपको किसी चीज़ को रिवाइज करना है तो, ठीक है ना। जो भी मैं कंप्लीट डाल दूंगा। चलिए अब बात करते हैं आर्ट एंड कल्चर की। आर्ट एंड कल्चर भी मैंने नई वाली जो मॉडल आई है ना bpsc की मेंस की, उसमें आर्ट एंड कल्चर को अच्छे से पोजिशनिंग किया गया है, तो आप समझिए आर्ट एंड कल्चर पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। आप एनसीईआरटी की एक बुक आती है, वो मैं आपको रिकमेंड कर दूंगा, वो खरीद लीजिएगा। नहीं तो नितिन सिंघानिया एक सर है, उनकी हैंड रिटन नोट्स मिलती है। आप कहीं भी हो, किसी भी पोजीशन में हो, पटना में हो, बिहार के कहीं भी किसी कोने में हो या इंडिया के किसी कोने में आप मंगा सकते हो, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद मेडाइवल एंड एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें ना, तो उसमें एक तमिलनाडु की बुक आती है, सिंगल बुक है, ठीक है ना। बुक एक सिंगल सी बुक है, ज़्यादा इधर उधर दौड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नहीं तो ओल्ड एनसीईआरटी दो आएगी, एंशिएंट और मेडाइवल की, वो ले लीजिएगा। लेने के बाद इसको बार बार पढ़ना है, क्वेश्चंस लगाने हैं, ठीक है ना। अब देखिए सब चीज़ तो ठीक है, लेकिन टाइम बाउंड फिनिश होनी चाहिए, ठीक है ना। आप याद करो हमारा जो शेड्यूल चल रहा था वो 22 दिन में हम लोगों ने पूरी की पूरी bpsc के सिलेबस को एक तरीके से फोर्टिफाई कर दिया था, ठीक है ना। आप समझ सकते हो कि कितना कम समय था और हमने हम लोगों ने कितने अच्छे से किया, और कभी कहीं ऐसा नहीं हुआ कि बल्क में मैंने किस, किसी शेड्यूल को रखा था। तो शेड्यूल तो हमारा चलते रहेगा, ठीक है ना, शेड्यूल चलते रहेगा, इस बात का ख्याल रखना है। और जब प्रीलिम्स आएगी, जैसे bpsc prelims की डेट 30 सितंबर को है, तो उससे एक महीने पहले वही इंटीग्रेटेड प्रीलिम्स को हटा के हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स पे फोकस करेंगे, ठीक है ना। चीज़ों को समझिए कहाँ से कब हमें डाइवर्ट होना है, ठीक है ना। अब चलिए कुछ बात कर लेते हैं करंट अफेयर्स के सोर्सेज की, ठीक है।
चलिए, तो एक चीज़ समझिए, कुछ लोग प्रतियोगिता दर्पण पीडी पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा एक्वेंटेड होते हैं, वो आराम से, अगर वो उनकी मीडियम हिंदी है तो वो काफ़ी अच्छा है, उसमें बहुत ज़्यादा स्टैग्नेशन रहता है, बहुत ज़्यादा चीज़ें उसमें कंटेंट अच्छे से लिखी रहती है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के हो या फिर हिंदी मीडियम के भी हो, विजन आईएएस की मंथली मैगजीन आती है ना, वो आपको पढ़ना ही चाहिए। अगर आपको मेंस लिखना है ना तो आपको पढ़ना ही पढ़ना चाहिए, ठीक है ना। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप डेली न्यूज़पेपर देखो, आप उसको अवॉइड भी कर सकते हो, लेकिन इस बुक को पढ़ सकते हो, ये काफ़ी इफेक्टिव, काफ़ी बेनिफिशियल होगा, ठीक है ना। या फिर इसकी पीटी और मेंस 365 आती है, वो भी देख सकते हो एग्जाम से पहले, ठीक है ना। न्यूज़पेपर की बात कर लें, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ने की हैबिट है आप में, नहीं भी है तो उसकी एक सेगमेंट आती है एडिटोरियल पार्ट, वो आपको करना चाहिए, करना चाहिए, ठीक है ना। जब स्टार्टिंग में मैं करना शुरू किया तो मुझे भी थोड़ा सा अजीब सा लग रहा था, अरे यार क्या है ये, बट धीरे धीरे जब आदत हो गई ना तो बहुत सारे पोर्शंस ऐसे होते हैं ना जो आपको आराम से होने लगेंगे। एग्जाम में बहुत सारे प्रीलिम्स के ऐसे क्वेश्चंस होंगे ना जो डायरेक्ट पेपर, पेपर के हेल्प से बन जाता है, ठीक है ना। लोग समझ नहीं पाते इसको, बुक्स के पीछे दौड़ते हैं, ठीक है। तो आपको डे टू डे अपडेट करना ही है करना, ठीक है ना। ये आपके प्रिपरेशन का सबसे बेस्ट पार्ट होना चाहिए और ये हैप्पी पार्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बोझ, अरे यार पेपर पढ़ना है, ऐसा नहीं, हैप्पी पार्ट होना चाहिए, ठीक है ना। तो आप द हिंदू यूज़ कर सकते हो या आई इंडियन एक्सप्रेस यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। दोनों में से कोई एक यूज़ करना है, ठीक है ना। हमें रामानुजन नहीं बनना है, ठीक है ना। अब डेली शेड्यूल की हैबिट आपको पता होगा, हम लोगों ने जो चलाया था और काफ़ी इफेक्टिव रहा। आप ट्रस्ट कीजिए, उस शेड्यूल को मैं भी फॉलो किया था और आपको पता है मैं आखिरी के एक महीने में प्रीलिम्स किया हूँ, वो भी बस जो मैं डाला जिस दिन उस दिन मैं कर लिया उसको, ठीक है ना। और ईजिली ये प्रीलिम्स भी मेरा हो जाएगा, ठीक है ना। तो इससे ये पता चल जाता है कि आप कर सकते हो, आराम से उसको किया जा सकता है। कुछ लोग कह रहे हैं कि सर मेरा प्रीलिम्स नहीं हो रहा है, तो क्या हो गया, हमारे पास तो कंटिन्यू एग्जाम है तीन महीने बाद फिर से, ठीक है ना। आपके पास एक्सपीरियंस भी तो है, आपने सिलेबस भी ऑलरेडी खत्म कर रखा है। हाँ, थोड़ा मेथड चेंज करने की ज़रूरत है, ठीक है ना, ज़रूरत है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको साइंस के लिए, ठीक है ना। साइंस के लिए कंप्लीट आपको एनसीईआरटी फोकस रहना होगा। मेरी एक IAS PCS simplified discussion group है, ठीक है ना, वो मैं लिंक में डाल दूंगा, उससे जुड़िए। कोई भी डाउट होती है A to Z, from, from bottom to peak, आप कोई भी डाउट होगी उसमें, उसमें पुट करना, आप लोग आपस में मिलकर सॉल्व करना, मैं भी रहूँगा, मैं भी बता दूंगा, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग बात करते हैं ऐसे एंड आंसर राइटिंग की बात, ठीक है ना। देखिए इसके लिए एक अलग से सेशन लाऊंगा क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बतानी होती है, ज़रूरी होती है, ठीक है ना। अभी आपको समझना है एसे एंड आंसर राइटिंग में आपके पास क्या होना चाहिए बेसिक। तो सबसे पहली बात आपका रैशनल एनालिसिस होना चाहिए। आपकी दिमाग जो है ना वो उसका एक थॉट प्रोसेस एक अलग सा रैशनलाइज्ड होना चाहिए, ठीक है ना, इरेशनल नहीं होना चाहिए। साथ साथ में आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपको रेडिकलिस्टिक या फिर इमोशनल नहीं होना है, ठीक है ना, इमोशनल इंटेलिजेंस पे काम करना है, ठीक है।
फिलोसफिकल टर्म नहीं है, ये धीरे धीरे एग्जाम में दिखता है, ठीक है ना। एक एटीट्यूड होना चाहिए प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स का, ठीक है। रिजल्ट ओरिएंटेशन होना चाहिए, ये नहीं कि बस लिख रहे हैं तो कुछ भी लिखे जा रहे हैं। बहुत को देखा हूँ मैंने, पेपर से लिखे जा रहे लिखे जा रहे लिखे, ऐसा नहीं करना है। रिजल्ट ओरिएंटेशन होना चाहिए, रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच होना चाहिए आपका, ठीक है ना। आपके पास कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी होनी चाहिए, मतलब कैसे क्वेश्चंस को फ्रेम कर रहे हैं, कहाँ पे क्या डालना है, कैसे स्टार्ट करेंगे, कैसे एंड करेंगे, बीच स्टेटमेंट कैसे हम उसको बाइफिकेट करेंगे जो हमें कॉपी चेक करने वालों को अच्छा लगे और उनको लगे कि हाँ ये कुछ डिफरेंट है, ठीक है ना। क्रिएटिविटी आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद इनिशिएटिव तो लोगे ही लोगे, साथ में पैशंस तो होना ही चाहिए। देखिए किसी काम को बोझ से नहीं करना है, बोझ से करोगे तो वो नहीं हो पाएगा, मुश्किल होगा, ठीक है ना। किसी के कहने पे करोगे तो मुश्किल होगा, ठीक है। इमोशनल इंटेलिजेंस मैंने आपको बताया ना कि जैसे मान लीजिए इंडिया पाक वॉर पे आ गया, ठीक है, तो आप लगे पूरा वो देने, न्यूक्लियर मार दो, ये कर दो, वो कर दो, दिस कर दो, दैट कर दो, तो this is not, this is emotional imbalances. तो आपको इमोशनल इंटेलिजेंस शो करना पड़ेगा, आपको एज ए एडमिनिस्ट्रेटर सोचना पड़ेगा। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, एक विंडो है ये, ठीक है, ये बंद है, यहाँ से लग रखा है गेट, आप एक यहाँ हो, एग्जामिनर यहाँ है, ठीक है ना। आपको ये विंडो को खोलना है और उसको ये बताना है ना, sir what you are trying to see in me, I will give you that only. मतलब आपको उसको ये पता चलना चाहिए ना, ये गेट बंद है, लेकिन उसको ये दिखना चाहिए कि हाँ ये बच्चा क्या बताना चाह रहा है मुझे। तो इमोशनली आपको स्टेबल होना है, इमोशनल इंटेलिजेंस पे वर्क करना है। हैंड राइटिंग अच्छी हो वेल एंड गुड, नहीं अच्छी हो कोई दिक्कत नहीं, आप बस लिखते रहो, बस सामने वाला उसको पढ़ पाए, ठीक है ना। ऐसे ऐसे नहीं लिखना है, थोड़ा अगर ऐसे ऐसे लिख भी रहे हो तो ऐसे ऐसे थोड़ा सा गैप देके उसको सुंदर बनाने की कोशिश करो। अगर नहीं भी बन रही है तो आपको ये ख्याल होना चाहिए कि सामने वाला पढ़ पा रहा है। आपके घर में आपसे छोटे भाई होंगे, बहन होंगे, उनको दो अपनी कॉपी पढ़ने के लिए, उनको कहो कि आप क्या पढ़ पा रहे हो। मान लीजिए कोई कोई बंदा ये आर ऐसे लिखता है तो उसको वो पूछ के बताएगा आपसे, सामने वाला बताएगा, वो बोलेगा भैया दीदी ये क्या लिख रहे हो आप, ठीक है। तो तब आपको समझ में आ जाएगा अच्छा हाँ ये आर लेटर मेरी गलत हो रही है, फिर आप उसको धीरे धीरे करेक्ट करोगे, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को इंप्रूवमेंट आपको खुद लाना पड़ेगा, कोई हेल्प नहीं करेगा। और हाँ एक चीज़ आप समझ लीजिए, जो जो यूट्यूबर्स हैं ना उन पर टाइम मत वेस्ट कीजिए। बहुत सारे यूट्यूबर्स ऐसे हैं जो अभी cut off cut off cut off चिल्लाएंगे और अजीब सा माहौल कर रखे हैं, पता है, मतलब अजीब सा माहौल, मतलब यूट्यूब को जो एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है उसको इस तरीके से बना के रखे हैं कि आप आप ट्रस्ट करो। जब मैं गेट और इंजीनियरिंग सर्विसेज की तैयारी कर रहा था ना, तो उस वक्त ऐसा माहौल मुझे दिखा नहीं था, ठीक है ना। बट ये bpsc का जो है ना उसमें काफ़ी ज़्यादा होएक्स है, ठीक है। तो आप, आप आपको खुद का टाइम खुद बचाना पड़ेगा, फालतू के किसी भी होएक्स वीडियोज़ के पीछे दौड़ना नहीं है, ठीक है। फिर आपको कोटेशंस जो मैं कुछ डालूंगा अपने ग्रुप में, ग्रुप कौन सा है आपको पता है, IAS PCS simplified, ठीक है ना। जुड़ जाना है टेलीग्राम पे, अब आपको इसी से रिलेटेड कंटेंट्स मिलते रहेगा हमेशा, ठीक है ना। प्रेजेंटेशन स्किल्स तो रखना ही है, ठीक है ना।
और डाटा फैक्ट्स को रखना ही है, टेबल्स को ध्यान रखना है, डायग्राम्स को ध्यान रखना है, ठीक है ना। इस वीडियो को मैं बहुत बड़ा नहीं बनाना चाहता हूँ, लेकिन मैं इतना बता दूंगा, आप किसी भी पोजीशन पे हो, कहीं पे भी हो, कोई भी हालात हैं आपके, bpsc 68th खराब चला गया, 67 भी खराब चला गया था, लेकिन अब जो फोकस करना है इंटीग्रेटेड करना है, अब सिंगल पोर्शन से नहीं होने वाला है। दूसरी चीज़ें हैं कि अब थोड़ी स्टैंडर्डाइजेशन लानी है हमारे प्रिपरेशन में, ठीक है। जुड़े रहिए। अगर आपको लगता है कि शेड्यूल को लाना है तो आप बताइए, मैं शेड्यूल लाऊंगा। वैसे मैं सोचा हूँ मेरे अकॉर्डिंग कि सब्जेक्ट वाइज शेड्यूल लाऊं। जैसे मान लीजिए मैं हिस्ट्री स्पेक्ट्रम रखा हूँ, ठीक है ना, तो स्पेक्ट्रम को पहले फिनिश कराऊँ, chapter by chapter, chapter by chapter लेके, उसके बाद फिर उसकी एमसीक्यू करूँ। एमसीक्यू मोस्टली मैं आपको हो सकता है कि यूपीएससी की बुक से भी कर सकता है, कर सकते हैं हम लोग, या फिर घटना चक्र से भी कर सकते हैं। जो भी होगा आप बताइएगा। आपको जो भी सजेशन देना आप मेरे मेल पे जाके कर सकते हो। मेल आईडी मैं ऑलरेडी दे रखा हूँ, I S P C simplified at the rate Gmail dot com, या फिर आपको जो भी लगता है बताइए मुझे आगे किस तरीके से प्रोसीड करना चाहिए, वो मैं एक एक चीज़ करके बताऊंगा। मैं तो सोचा हूँ कि एक, एक साथ दो पेपर को हम लोग लेंगे और दो पेपर को पैरेलली ख़त्म करेंगे, ठीक है ना। तो आपको जो लगता है एक बार बताइएगा, ठीक है। This is all about what we should do after BPSC 68th prelims. Stay connected, we will come with more and more ideas. Thank you.